अगर आप यूपीएससी की फॉर्म फिलअप कर रहे हो और अगर आप जो है वो एससी या फिर एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपके पास एक वैलिड एससी या फिर ST Certificate होना चाहिए जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो तो। ओके, अब यहाँ पे देखो जो यूपीएससी के द्वारा गाइडलाइंस जो पब्लिश की गई है नोटिफिकेशन में, तो इसमें जो है वो लास्ट डेट तो मेंशन की गई है कि आपका जो आपका जो certificate है वो क्लोजिंग डेट से पहले जो है वो बना होना चाहिए, लेकिन आपका certificate इशू कब हो ये जो है वो मेंशन नहीं किया गया है। तो ये जो है वो OBC और ईडब्ल्यूएस इन सभी के लिए तो वैलिड होती है, लेकिन एससी और एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए ये वैलिड नहीं है। तो आपका certificate जो है वो लास्ट डेट फिफ्थ मार्च 2024 से पहले बना होना चाहिए। अगर आपका certificate फिफ्थ मार्च 2024 से पहले नहीं बना हुआ है तो फिर आपको जो है वो एससी या फिर एसटी कैटेगरी का रिजर्वेशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा। सो मेक श्योर कि आपको जो है आपके पास जो है वो certificate हो और ये जो फॉर्मेट दिया गया हुआ है ऐसा ही कुछ फॉर्मेट में आपका certificate होना चाहिए। अब इसमें सभी कुछ तो आपके फॉर्मेट से नहीं मैच करेंगी, लेकिन हाँ अगर आप एससी की चीज़ एससी से बिलोंग करते हो तो एससी की चीज़ें रहेंगी, अगर आप एसटी से बिलोंग करते हो तो एसटी की चीज़ें रहेंगी। सो मेक श्योर कि आपका जो है वो certificate मैच करे जो भी फॉर्मेट दिया गया हुआ है और फाइव मार्च से पहले आपका certificate बना हुआ हो। और एक बात कि आप जो है वो बाद में अपना कैटेगरी चेंज नहीं करा सकते, तो आपको अपना जो है वो जो ऑप्शन है वो कैटेगरी का वो बहुत सोच समझ के फिलअप करना होगा। अगर आपके पास सभी certificate नहीं है और अगर आपको लगता है कि certificate आपका फिफ्थ मार्च 2024 के बाद मिलेगा तो फिर आप बेटर होगा कि आप जो है वो जनरल कैटेगरी से फॉर्म फिलअप करो, क्योंकि रिस्क लेने से आपको बेनिफिट नहीं है, आप, आपका अटैम्प्ट ही मिस होगा। ओके, वैसे तो SC ST के लिए जो है वो अनलिमिटेड अटैम्प्ट है, लेकिन शायद आपका ईयर भी वेस्ट हो सकता है, तो वाई टू टेक रिस्क। लेकिन अगर आपके पास एक वैलिड certificate है तो आप जो है वो उसी certificate के बेसिस पे आप एससी या फिर एसटी कैटेगरी के बेसिस पे अपना जो है वो certificate का आप फॉर्म फिलअप कर देना। एंड अगर आपकी कोई क्वेरी होती है तो मैंने इसके रिगार्डिंग बहुत ही डिटेल वीडियो बना दिया हुआ है, तो आप उस वीडियो को देख लेना कि अगर आपको नहीं पता कि certificate कैसे इशू होता है और कहाँ से certificate बनवाना है, तो उसके रिगार्डिंग मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बना दिया है, तो आप उसे देखना, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। यूपीएससी सिविल सर्विसेज के लिए जो है वो आपके पास enough number of mock test है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि 238 जो है वो टोटल टेस्ट है। और इवन अगर आप जो है वो अदर स्टेट जो है वो पीसीएस का की जो है वो प्रिपरेशन कर रहे हो तो भी जो है वो आपके पास जो है वो enough number of test series रहते हैं। सिविल सर्विसेज की अगर आप बात करें तो देखो जैसे कि यहाँ पे जो है वो बीपीएससी, यूपीपीसीएस, जेपीएससी और ऐसे ही जो है वो डिफरेंट कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन की आपको enough number of mock test देखने को मिल जाती है। अगर मैं बात करूँ कि जो है आपकी प्रीलिम्स मॉक 2024 की, तो यहाँ पे आप देखोगे कि जो है वो 238 मॉक टेस्ट टोटल देखने को मिल रहे हैं। आउट ऑफ विच जो है वो आपको 26 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है and 32 chapter test and 24 full test. Okay, and these are accessible in mainly English and Hindi, and you can see that there are enough number of competitors, around 1.5 lakh students are there. तो यहाँ पे आपको जो है वो एक इनफ uh, जो है वो एक स्टूडेंट का नंबर मिल जाता है जहाँ पे आप जो है अपने पोटेंशियल को मेज़र कर सकते हो। ओके, अब देखो कि आप जो है वो इसकी थोड़ी मैं प्राइसिंग ये सभी बात कर दूँ तो देखो आप जो है इसका पास परचेज कर सकते हो एंड then आपको जो है वो इसका फुल एक्सेस मिल पाएगा, क्योंकि अभी यहाँ पे जो है वो अनलॉक नाउ का ऑप्शन आ रहा है, तो सिमिलरली जो है वो आप और भी सारे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की भी प्रिपरेशन कर सकते हो एंड करंट अफेयर्स के लिए एंड रीजनिंग इन सभी के लिए भी जो है वो बहुत ही बेटर होगा आपके लिए। अगर इसकी जो है वो पास प्रो की प्राइसिंग ये सभी की बात करूँ तो देखो इसकी प्राइसिंग जो है वो आप फ्लक्चुएट होती रहती है, लेकिन अभी जो करंटली प्राइसिंग है टू इयर्स के लिए six forty nine and one year के लिए फोर नाइन्टी नाइन। लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड दे दूंगा, ये जो कूपन कोड है JBYY16, इसको अगर आप अप्लाई कर दोगे तो आपको जो है वो टेन टू ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। So apply that coupon code and get the discount and you can also access all those examinations for which you are preparing for. And Testbook जो है वो आपको अच्छे Test Series प्रोवाइड करता है, तो आप जो है वो इसके साथ और भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। So that will be much more beneficial for you. Thanks for watching and have a good day. Bye.